अकबर बीर्बल की कहानी बुद्धी से भरा बर्तन एक बार की बात है राजा अकबर वो उनके प्रिय बीर्बल के बीच कुछ मनमुटाव हो गया इसके चलते राजा ने बीर्बल को राजय से दूर जाने की सजा दे दी इस परिस्थिती में भी बीर्बल ने हार न मानी और उन्होंने अन्य गाउँ जाकर वेश बदल कर खेती करना शुरू किया अब वो एक किसान के रूप में अपना जीवन बुजारने लगे शुरू में तो राजा अकबर के लिए सब कुछ सामान निसा था लेकिन कुछ ही दिन बीते थी कि राजा को अपनी गलती का एहसास होन लगा वो अपनी दैनिक दिंचर्या में बीरबल को याद करने लगे थे जब भी उनके समक्ष कोई मुश्किल परेशानी आती तो उन्हें बीरबल की कमी खूब खलती थी एक दिन राजा अकबर से रहा न गया उन्होंने अपने सेनापती को बुलाया और उन्हें बीरबल क धूंड न सके राजा को जब इस बात की जानकारी मिली तो वे बड़े निराश हुए अब बीरबल से मिलने की उनकी बेचैनी और बढ़ने लगी थी अचानक राजा के मन में एक उपाय आया उन्होंने आदेश दिया कि सभी गाउं के मुखिया को संदेश भेजा जाए कि उन सभी को एक बरतन के अंदर बुद्धी डालकर राजा को भेजना होगा जो भी इस आदेश को पूरा नहीं करेगा उसे इसके बदले एक बरतन में हीरे जवाहरात भरकर राजा को भेजना पड़ेगा सभी गाउवासी राजा के इस अजीबो गरीब आदेश को सुनकर प परेशानी में थे। ऐसा न कर पाने की अवस्था में उन्हें उसी बर्तन को कीमती हीरे जेवरों से भरना था, जो कि इसे भी बड़ी समस्या थी। वहीं, जिस गाउव में बीर्बल एक सामान्य किसान का वेश बना कर रह रहे थे, वहां भी राजा का यहादेश चर्चा का विशय बना हुआ था। गाउव के सभी बड़े बुजूर्ब निराश होकर बैठे हुए थे कि वहाँ बीर्बल आये और उन्होंने कहा कि वह इस समस्या का समाधान निकाल सकते हैं। पहले तो किसी को भी इस बात का यकीन नहीं हुआ। लेकिन उनके पास बीर्बल पर विश्वास करने के अलावा और कोई रास्ता नहीं था। इसलिए इस काम की बागदोर बीर्बल को सौंपी गई। उस वक्त गाउव में तर्बूज की फसल उगाने का समय था। बीर्ब बीर्बल ने बेल को फल से अलग किया और उस बर्तन को तर्बूज समेथ राजा के दर्बार में भिजवा दिया। साथ में यह संदेश भी भी बेज की उस बर्तन के अंदर बुद्धी भरी है और राजा को बर्तन को बिना तोड़े ही बुद्धी को निकालना होगा। जै कहानी से सीख, इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हर मुश्किल सवाल का कोई न कोई जवाब जरूर होता है, हमें केवल थोड़ा हट कर सोचने की जरूरत होती है